हेलो फ्रेंट्स मैं हम इमानशी और आप देख रहे हैं हमारा चैनल नेक्सनल लाइट वेल आज हम जिसके बात करने वाले हैं वो एक ऐसी एक्ट्रिस है एक ऐसी मॉडल है जिन्होंने हर एक जगा में अपना टैलेंट पकुबी तरीके से शो किया फिर चाहें वो रियालिटी शो हो या फिर खुद का ही खुदी पर बेस्ट एक शो क्यों ना हो या फिर बॉलिवुड में डांस करने की बात हो या फिर अपना एक्टिंग टैलेंट शो करने की बात हो या फिर अपनी डांसिंग स्किल दिखाने की बात हो हर किसी में खुद को प्रूफ करने वाली the very famous actors गौहर खान जी हाँ गौहर ने हर एक चीज में खुद को प्रूफ किया है चाहे वो डिग बॉस का खिताब जितना हो या फिर अपनी life से जुड़े अच्छे decisions लेना हो या फिर खुद को प्रूफ ही क्यों ना करना हो गौहर खान ने हर एक फिल्ड में खुद को अच्छी तरीके से प्रूफ किया है और सबसे खास बात तो यह है कि हर एक मीडिया ने हर एक चीज ने उन्हें काफी अच्छे तरीके से अपनाया है जी हाँ आज हम गौर खान की कुछ ऐसी बाते कुछ ऐसी अंसुनी राज कुछ ऐसी उनकी खास बाते उनकी लाइफ से जुड़ी कुछ ऐसी राज आज हम आपको बताने वाले हैं और बहुत ही खास तरीके से हम आपको बताएंगे किस तरीके से गोहर खान ने अपनी ये मुकाम हासिल किया साथ ही साथ आज गोहर खान को हर कोई जानता है तो चलिए आपको बताते हैं गौहर खान की वो कुछ ऐसी खास बाते कैसे उन्होंने इतना अच्छा मुकाम हासिल किया और आज भी गौहर खुद को प्रूफ करते हुए हर जगा दिखाई देती हैं तो चलिए आपको भी सुनाते हैं गौहर खान एक ऐसा नाम जिसने टीवी इंडस्ट्री और बॉलिवुड में बहुत ही साधा मेहनत कर खुद को क्यूफ करा है जी हां गौहर खान एक ऐसा नाम है जिसने हर एक चिनौतिक का डट के सामना किया एक भारते बहु प्रतिवाशाली बहुत ही जादा खुबसूरत और वीजे रहने वाली गौहर खान आज हर किसी के दिल में रास करती ही नजर आ रही है जी हां मौडलिंग करने के साथ ही इन्होंने कई सारी भारते फिल्मों और म्यूजिक वीडियो में भी काम किया है गौहर अपनी अभीने शम्दा का प्रिचे देते वे बॉलिवुड में बहुत ही ज़दा नाम कमाया है गौहर चीवन के बारे में सब तरीके से खुद को प्रूफ करती भी नजर आई है बतादे आपको कि गौहर खान का जरम भारत के महरास्ट राजे के पूने में 23 अगस 1983 को एक मुस्लिम परिवार में हुआ था गौहर खान की सिक्षा दिक्षा पूने के माउंट कार्मिल कर्णवेंट स्कूल में हुए उन्होंने पूने के नेस वाज्या कॉल्ज अपकॉल्मर्स से अपनी पढ़ाई की साथ हिंताय है आपको गौहर खान के परिवार में उनके माता पिता के अलावा प 7 भाइब मैयन वी हैं बहुत ज़्यादा प्यार भी करती हैं अपने सारी ही बच्चों से अगर हम गोहर की पर्सनल लाइफ के बारे बात करें तो जैसे आप सो भी जानते हैं कि गोहर ने 2013 में देशक शारीद खार के साथ रिष्टे में नहीं लेकिन ये रिष्टा जारा समय तक नहीं चल पाया जी हां बात में उनका नाम आक्टर कुशार टंडन के साथ भी जूरा जैसा अब सो भी जानते हैं कि बिग बॉर सीजन 7 में उनकी मुलाकात हुई कुशार टंडन से ले का अब का उससिन इस लेकित कि हैंडिक को क्षाव साथ साथ सब बहुत है द्रेखपारर करेक्या वह किकसे हर स्पीटी रिचांडक करना उनको बहुत अच्छी तरिके से आता एंस तो इस तरह गोरें का जीवन एक उतार मर्फूर रहा गोर्षा ही इ Mercунल चीज़oid को ढूड पायल चेहन और निता लूला जैसे मश्यूर डिजाइनर के लिए मॉडल भी कर चुकी है वो पोड़ आइकन बजाज ओर्टो अबॉलकार और काई सारी जरगरी के लिए डेलिविजन विग्यापन में भी काम कर चुकी है 18 साल के उमुद में 2002 में वो फ्यमिना मिस इंडिया प्रतियोगता में भाग लेते वीच फूर्थ नंबर पराई थी उन्होंने मिस परतिवश्वाली का खिताब लिए इसके कुछ टाइम बाद ही उन्होंने मिस इंटर्नेश्टरल पार्डिस्टिपीशन में भारत को भी दिखी थी उसके बाद वो बॉम में विक्सिल स्वारा बनाए गए म्यूजिक वीडियो हवा में उरता जाय में जरूर दिखी गई थी यह वीडियो काफी मश्यूर भी होई थी इसके अलावा 2004 में शंकर दादा एंब्यस के गाने नाख परे कंचन माला में भी नजर आई थ उन्होंने जूम टेलिविजन पर आने वाले फिल्म गॉसिप शो पेज 3 के लिए एंक्री भी की थी 2009 में वो जह दिखलादा सेलिब्रिटी डांस शो में पार्टिसपेशन करते भी नजर आई थी जहां उन्हें काफी पसंद ज्या गया था गौर खार ने फिल्मों में अप प्रूफ कर जाता जिसकी तारीफ करते वें अंबब चोप्रा ने कहा था कि गोहर ने फैशनेवल और महत्वकांशी और स्मार्ट रैस्पिजेंस्ट की भूमिका को इस फिल्म में युवदार और काफी ज्यादा महत्वपूर्य आने के इंपॉर्टल रोल प्ले किया 2011 में उनकी action thriller film आई थी जिसमें उन्होंने सामरा शौक नामक पात्र के किरदार को किया था इसकी सरहाना करते वें एंटी टीवी ने कहा था कि गोहर इस फिल्म में वफदार साजिक के रूप में अच्छी लगी थी इस साल दाखांस इस्टर नाम के एक शो में में वह अपन सबसे नाया जिसकी तारीब हर किसी ने की 2013 में कलर्स चैनल का आने वाले शो बिग बॉस की सीजन 7 की वह विजयता भी रही जी हां बिग बॉस सीजन में आने के बाद गोहर खान में अपनी जो उनकी परसनल लाइफ है जिस तरीके से वह खुद रहती है उनका जो रियल इसको करने के लिए उन्हें हर सता साथ लाख रुपे की राशी प्राप्त होती थी अगर हम खबरों की मारे तो 2015 में पंजामी फिल्म और यारा एंवी एंडवाई में काम करना शिरू क्या था 2016 में प्रिवर नाम की ब्लॉगवास्टर फिल्म में गौर खान ने में ब्लीट रोल में सभी का दिल जीता इस फिल्म में उनके अभिने की काफी ज़ादा तारीश दिले गए 2017 में रोमेंटिक कॉमेडिव फिल्म बद्रिनाथ की दुलनिया और बेगम जान में उन्हों ने अपना एक्टिव दिखाया और खासकर की दांस से जो की हर को उनका दिवाना है वो भी उनने काफी बखुवी तरीके से निभाया तो वहीं गौर खान का विवादों से भी मुहमद आकिल मारे नाम एक कुष ने अनुचित परिगारम और कह सकते हैं उन्हें मंच पर जाकर एक थपर मारा था जो की काफी जादा कॉल्ट्रवर्शन रहा था इस बारे में कोई बुल्कुल कह सकते हैं जानकारी साब नहीं आए कि आपकी जिक्की हुआ क्या था और इ गौहर खान की जो हाइड है वह 5-7-inch है और खासकर कि गौहर की जो पैमिली है वह गोहर खान से बहदीप डार करती है जी हाँ घर वाले गोहर खान को गव के नाम से बोलते हैं और पसंद करते हैं अगर हम पीवरिट पूट की बात करे तो उन्हें चिकन बिर्यानी चॉक्ल यह तो कि अगर हम भीक पूस्ट काफी पसंद है वहीं अगर हम उनकी फिवरिट प्लेस की बात करे करें लंडन उसे कावन में काफी पसंद है और साथिस साथ एक अभिनेत्री के रूप में ऐसा महसूस करती हुई है गोहर खान की जित्ते भी किरदार को उमोरिक किया है उन लोज में काफी मानती हैं उने काफी पसंद दिया आता है साथी तीवी की दुनिया में टीवी शो बेहत ऐख नए अंदाज में अच्छी तरीके से खुद को अन्य दर्शाय है और वह हर एक चीज को काफी तरीके से करने की सोचती हैं और साथ इसाथ उन्हें वह करना काफी ज ताइने दोस्तों से काफी प्यार करती है हर बार नजगायें हैं उनका ये खासा अंदास और उनकी ये फैन फालोईग और उनके हर एक अंदास में उन्हें हर को एक संद करता है साथ हम आपको यह बनादे ही कि वेब सीरीज तो देखा आपने किस तरीके से गोहर खान ने अपनी लाइफ को इतनी अच्छे से जटाया है साथ ही साथ हर एक फिल्ड में गोहर ने खुद को प्रूफ किया है चाहे उनका दिल तूटा हो या फिर उन्होंने किसी भी तरीके से खुद को हैंडल करना क्यों ना हो और गोहर खान ने हमेशा इस बात को कहा है कि हमेशा अपनी ड्रीम को जीना चाहिए ये अपनी बात को हमेशा रखना चाहये और साथ इसलिए गौहर खान को आज उनकी जो उनकी बोलने का वज है जी तरीके से वह अपनी बात को रखती है र कोई उन्हे उसी चीज के लिए जानता है और सब якम उमिद् capable करते हैं कि गौहर खान इसी तरीके आज के लिए बस इतना ही हम फिर मिलेंगे ऐसे खास प्रोग्राम के साथ लेकिन उससे पहले हमारे इस वीडियो को जरूर आप लाइक और शेयर करेगा और हमारे चैनल नेक्सनल लाइफ को जरूर सब्सक्राइब करेगा